क्या आपने कभी सोचा है कि शिप को आखिर कैसा रोका जाता है क्यूंकि शिप में कार या बाइक जैसे ब्रेक सिस्टम नहीं लगे होते है इसका जानने के लिए पहले ही समझते कि शिप आखिर कैसे चलता है शेप में एक प्रोपेलर लगा होता है जो पानी को आगे से कड़ता है और पीछे की और फिकता है जिससे शेप आगे की और बढ़ती है इसमें Newton Sir का 3rd law अप्लाई होता है Every action is equal and opposite reaction अब जानते कि शेप को कैसा रोका जाता है शेप को रोकने के लिए पहले प्रोपेलर को बंद किया जाता है और इसको उल्टे डिरेक्शन में गुमा जाता है जिसके वज़े से पानी अप पीछे से कड़ता है और आगे की और फिकता है इसके कारण शेप के स्पीड धीर देर स्लोर की रूख जाती है अगर आपके वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर दियेगा